Hello everyone, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम मनदीप है और आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूं आपसे उन पांच बेस्ट ml books के बारे में जो कि आपको पढ़नी चाहिए। और आज की वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा कि कौन सी बुक किस रीजन से पढ़नी चाहिए। जब मैं बोल रहा हूं कि किस रीजन से, मतलब कि आ, किस बुक को अगर आप एब्सोल्यूट बिगनर हैं तो आपको आ, कौन सी बुक पढ़नी चाहिए। अगर आपको Machine Learning की एक सब्सटेंशियल नॉलेज है तो आपको कौन सी बुक पढ़नी चाहिए। किसी पर्टिकुलर एक पर्टिकुलर एरिया के ऊपर फोकस करना है तो आपको कौन सी बुक पढ़नी चाहिए। तो मैं आज आपको पांच बेस्ट ml books के बारे में बताने वाला हूं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की वीडियो की सबसे पहली बुक के साथ। सो, सबसे पहली बुक है, इसका नाम है hands on ML with scikit learn Keras and TensorFlow. उस बुक का इमेज आप देख सकते हैं मेरी स्क्रीन के ऊपर, और ये ओरेली ने पब्लिश की है। कुछ खास बातें इस बुक की जो ये है कि ये एक फॉर्मर गूगलर ने लिखी है। जिस बंदे ने ये लिखी वो पहले गूगल में काम करता था, यूट्यूब के एक सर्टेन डिवीजन को वो हेड करता था। उसने कुछ कंपनीज में एज ए सीटीओ भी काम किया है। बहुत ही नॉलेजेबल बंदा है। The second one, इस बुक के बारे में जो खास बात ये है कि best practical introduction to the machine learning, best possible way में इन्होंने जो है बताया है कि Machine Learning को आप कैसे सीख सकते हैं एग्जाम्पल्स के साथ। और तीसरी खास बात यह है कि इस बुक को अगर आप अगर आप पढ़ना चाह रहे हैं तो I would recommend कि आपको पहले थोड़ा सा Python के बारे में आना चाहिए। आ, अगर आपको Python बिल्कुल भी नहीं आती है तो ये बुक आपके लिए नहीं है, नहीं है एज इन पहले आपको Python सीखनी चाहिए, फिर आपको ये बुक पढ़नी चाहिए। नेक्स्ट जो इस बुक के बारे में जो बहुत ही खास बात है वो ये है कि इसके अंदर एंड टू एंड प्रोजेक्ट्स भी इंक्लूड किए हैं। जब मैं बोल रहा हूँ कि एंड टू एंड प्रोजेक्ट्स, उसमें कैसे डेटा एक्वायर करना है, कैसे डेटा को क्लीन करना है, डेटा मर्जिंग करनी है, एक्सप्लोरेटरी Data Analysis करना है, Machine Learning के जो पूरे प्रोसेस रहते हैं, कैसे डिप्लॉय करना है, कैसे मॉडल बनाना है, कैसे उसको डिप्लॉय करना है, वो सारी चीजें इसमें एंड टू एंड प्रोजेक्ट्स जो हैं इसमें इंक्लूडेड है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं दूसरी बुक की तरफ। दूसरी बुक जो है ये है the hundred page machine learning book. The hundred page machine learning book, जैसा कि नाम से ही आपको पता लग रहा है कि ये बुक में सिर्फ हंड्रेड पेज है। सबसे खास बात मुझे इस बुक की ये लगती है कि सिर्फ हंड्रेड पेज में किसी ने Machine Learning को एक सब्सटेंशियल अमाउंट ऑफ टॉपिक्स को कंफाइन करने की कोशिश करी है और बहुत ही अच्छी कोशिश करी है। तो कुछ खास बातें इसके बारे में ये हैं कि ये Machine Learning की इंट्रोडक्शन जो है बहुत ही सॉलिड वे में करते हैं। आ, अगर आपको Machine Learning के कॉन्सेप्ट्स अगर आपको थोड़े बहुत पता है और आप उनके बहुत ही सॉलिड फाउंडेशन करना चाह रहे हैं तो आप ये बुक बिल्कुल पढ़ सकते हैं। बहुत ही ज्यादा बड़ी बुक नहीं है, सौ पेज की बुक है। एब्सोल्यूट बिगनर के लिए नहीं है, जैसा कि मैंने बताया कि इसमें सिर्फ हंड्रेड पेजेस हैं, तो राइटर ने कुछ अजम्पशंस मान करी हैं कि इस बुक को रीड करने वालों को थोड़ा बहुत Machine Learning का, Python का, इन सब चीजों का पता होना चाहिए। और तीसरी खास बात जो कि मैं शुरू में ही बता चुका हूं कि ये सिर्फ हंड्रेड पेजेस में है, जैसा कि नाम से भी पता चल रहा है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं तीसरी बुक की तरफ, जो कि बहुत ही खास बुक है। तीसरी बुक है, ये बुक डेडिकेटेडली उन आ, लोगों के लिए है जो बिल्कुल ही एब्सोल्यूट बिगनर है, जिन्हें ना Python आती है, Machine Learning में मैथ्स यूज होती है, स्टेटिस्टिक यूज होती है, जिन्हें इन सब का कुछ भी नहीं पता है, तो ये बुक उन लोगों के लिए है। तो मैं बता देता हूं कि ये बिल्कुल बिल्कुल ही नोवाइस लोगों के लिए, एब्सोल्यूट बिगनर्स के लिए है, जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है। इसमें आपको इसको पढ़ने के लिए आपको कोई बैकग्राउंड नहीं चाहिए, जीरो कोडिंग चाहिए, मैथ्स का कोई या स्टेटिस्टिक की कोई प्रायर नॉलेज आपको जो है नहीं चाहिए। तीसरी खास बात इसमें यह है कि ये बहुत ही प्लेन लैंग्वेज में लिखी गई है और इसमें बहुत ही अच्छे विजुअल्स और बहुत ही अच्छी एक्सप्लेनेशंस यूज की गई हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं बुक नंबर फोर की तरफ। बुक नंबर फोर है Python फॉर Data Analysis. इस बुक में क्या है कि ये बुक डेडिकेटेडली उन लोगों के लिए है, बेसिकली सभी के लिए है, क्योंकि as a machine learning engineer और एज ए डेटा साइंटिस्ट आपका 80% percent of the time data को क्लीन करने में और उसको मॉडल के लिए सुटेबल बनाने में जाता है। तो ये बुक बेसिकली सभी के लिए है, क्योंकि आपका अगर आप किसी पर्टिकुलर चीज में उसके एक सब टास्क में आपका 80 परसेंट ऑफ टाइम जाता है और अगर आप उसमें मास्टर अपने आप को कर लेते हैं या करना चाह रहे हैं तो उसके लिए ये बुक बहुत ही अच्छी बुक है। ये इस बुक में डेटा क्लीनिंग और प्रिपरेशन बहुत अच्छे से क्लीन क्लीन तरीके से बताया गया है। एडवांस्ड पैंडाज पैंडाज लाइब्रेरी है, जिनको नहीं पता वो मैं बता देता हूँ। एडवांस पैंडाज, नमपाई और ये सब आई Python, ये सब uh, जो है एडवांस लेवल की हैं और इनमें एडवांस लेवल में ही बताया गया है। एंड Data Analysis के एग्जांपल्स जो बहुत ही अच्छे अच्छे Data Analysis के एग्जांपल्स यूज किए गए हैं, पर्टिकुलर सिचुएशंस के साथ डिस्क्राइब करके कि इस सिचुएशन में आपको कैसे डेटा को रीड करना है, कैसे उस डेटा से uh, uh, किसी ग्राफ को कैसे डिपिक्ट करना है, कोई ग्राफ आपको क्या बता रहा है, वो बहुत सारी चीजें बहुत अच्छे तरीके से बताई गई है। लास्ट बुक की हम बात करते हैं, ये बुक उन लोगों के लिए है जिन लोगों ने लास्ट की फोर बुक में से कोई एक बुक पढ़ ली है, दैट मीन्स कि उसे Machine Learning का कुछ सब्सटेंशियल अमाउंट पता है थोड़ा बहुत, और एक इंटरमीडिएट लेवल पे वो बंदा है, लेकिन वो अब एडवांस लेवल पे जाना चाह रहा है, तो ये बुक उन लोगों के लिए है जो इंटरमीडिएट लेवल से एडवांस लेवल पे जाना चाह रहे हैं। Deep Learning के लिए स्पेसिफिकली डेडिकेटेड है, क्योंकि आपको भी पता होगा Machine Learning का एडवांस लेवल है Deep Learning, तो जिसको Machine Learning आती है, Deep Learning के कुछ कॉन्सेप्ट पता है, ये बुक उन लोगों के लिए है। और कुछ खास बातें जो इसमें बताई गई है, डीप फीड फॉरवर्ड नेटवर्क्स को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है। उसके बाद deep training model, deep models की ट्रेनिंग जो होती है उसको कैसे ऑप्टिमाइज करना है बेसिकली, क्योंकि डीप मॉडल्स की जो ट्रेनिंग होती है वो अगर आपका डेटा सेट ह्यूज है तो वो आवर्स तक भी चल सकती है। तो हाइपर पैरामीटर्स को कैसे ट्यूनिंग करनी है, कैसे पर्टिकुलर सिनेरियो में किस चीज को कैसे बेसिकली सोल्व करना है ड्यूरिंग द ट्रेनिंग फेज, वो बहुत अच्छे तरीके से बताया गया है। और इसमें uh, काफी सारे प्रैक्टिकल एग्जांपल्स लिए गए हैं एंड टू एंड प्रोजेक्ट्स के Deep Learning के लिए। सो, आज की पांच uh, जो बेस्ट ml books थी वो यही हैं। सो आज thanks for watching and if you have not subscribe the channel please subscribe it. Till then take care, bye bye and stay tuned for more such videos. Thank you.